Hello everyone, I hope this message finds you fit and fine जमीन और पानी ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर पडोसी देशों में कांफ्लिक्ट रहेंगे ये insights थी चानक्या की in his mandal theory वो ancient time में बात कर रहे थे तो जमीन और पानी ही क्यों इसका एक कारण आप कहेंगे किसी भी राच्चा किसी भी नेशन की boundary उसकी territory तो सबसे important है means कोई भी देश बनता है उसकी territory से उसकी population से उसकी government से और government के पास जो संप्रभूता है sovereignty उससे है तो जाहिर सी बात है जमीन तो dispute का कारण रहेगी इसके बाद पानी क्यों पानी essential है for the sustenance of population as well as agriculture यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूंगा कि agriculture भी इसका एक primary link है चानक्य की जो मंडल थियरी है जितनी सटीक वो saoutation politics को समझने में पैठती है उतनी सटीक आज की European politics में नहीं उसका एक कारण agriculture पर dependence भी है चलिए इस insight से अब बात करते हैं आज के topic के बारे में इंडिया बंगलादेश relations इंडिया और बंगलादेश में अगर हम conflict की बात करें तो land dispute रही है काफी हद तक solve view है उसकी बात हम करेंगे water की बात करें तो water चाहे तीस्ता का हो means river water dispute वो भी रहा है गंगा फरका बराच जिसके हम आज बात करने वाले हैं इसके अलावा maritime dispute भी रहा है means exclusive economic zone लेकिन एक खास बात है जिसकी वजह से आज पांगलादेश इस मुकाम पर है second largest southeastern economy यानि के जिस देश से वो अलग हुआ था पाकिस्तान से आज वो पाकिस्तान से तो काफी आगे पहुँच चुका in terms of macro economy factors along with this अगर हम developmental factors की बात करें तो उसमें कई माइनों में बांगलादेश इंडिया से भी आगे जा रहा है जैसे gender parity and hunger to be prominent तो यानि कि ये तो समझ में आया कि बांगलादेश ने काफी कुछ अचीव किया लेकिन ऐसा क्या different बांगलादेश ने किया और भारत के साथ उसके relations कैसे रहे हैं जैसे इंडिया बांगलादेश की बात आती है तो आम तोर पर आपके दिमाग में आता होगा विजयतीवस कि बांगलादेश के साथ तो हमारे relations अच्छे ही रहते होंगे क्यों क्योंकि बांगलादेश के लिबरेशन को कराने में हम major contributor थे 1971 Liberation War लेकिन कहानी कुछ इससे अलग है यानि के इंडिया बांगलादेश relations में अपने crust and trough भी आए हैं यानि के अपने उतार चड़ाओ भी आए हैं और मैं आपको यह बता दू अंतराष्ट राजनिती ऐसे नहीं चलती कि अच्छा ठीक है इसके liberation में इस बांगलादेश के creation में अगर आपने contribute किया था तो अब यह हमेशा के लिए आपके interest में ही काम करेगा ऐसा नहीं है और इसी वजह से चाइना के साथ बांगलादेश की बढ़ती करीब यां इंडिया को संशे में डाल रही हैं क्योंकि जब भी हमारे security policy makers बैठते हैं तो वही सोचते हैं कि अगर ऐसे developments अभी हम देख रहे हैं तो worst case scenario क्या हो सकता है क्योंकि तभी हम अपनी security metrics को properly design कर पाएंगे राइट कहा जा रहा है कि इंडिया बांगलादेश के relations अब mature phase में है मैंच और क्यों कहा जा रहा है ये भी हमें जानना है पचास सालों में बांगलादेश ने काफी कुछ बदला है अब बांगलादेश जियो politically बड़ा important है इंडिया के लिए जियो इसकी geography क्योंकि longest boundary इंडिया की अगर किसी देश के साथ है तो वो है बांगलादेश North East में हमें security prosperity ensure करनी है तो उसके लिए बांगलादेश हमारे लिए important है क्योंकि बांगलादेश के land route का इस्तमाल करके हम significantly reduce कर सकते हैं of this reaching out to these areas in North East right साथ में 54 common rivers हैं इंडिया एंड बांगलादेश के बीच में जिसके लिए हमने एक joint river commission भी बनाई हुई है कुछ basic facts इंडिया first largest economy है साथ एश्या में और बांगलादेश second है लेकिन इन दोनों के आपस के trade कैसे हैं और वो किसके favor में ये भी हमें जानना होगा अगर बांगलदेश की history की बात करें तो आपको पता है कि एक time पर ये area बेंगॉल प्रोविंस का पार्ट था यानि के हम culturally linguistically connected हैं बांगलदेश का anthem national anthem अमार सुनार बांगला इंडिया का national anthem जनकनमन किस ने बनाया रबिन नात टैगोर चे ने बनाया तो कहने का मतलब यह है there's lot of there are lot of points on which we have common standing but having common standing does not suffice our understanding of geopolitics यही के और भी कहीं सारे factors हैं जैसे कहते हैं ना कि लोग बुरे नहीं होते हालात बदलते हैं तो लोगों के फैसले बदलते हैं और कई बार वो फैसले आपको negatively impact भी कर जाते हैं तो इसी वजह से geopolitics is about understanding the equations और हालात दूसरे के बदले और वो अपने फैसले बदले जिसका आप पर नाकरात्मक प्रभा हो तो आप अपनी equations को set properly पहले से ही कर लीजिए care, care reasons रहे बांगलदेश के creation के from Eastern Pakistan prominent being political imbalance इसका मतलब क्या है देखे Western Pakistan and Eastern Pakistan Eastern Pakistan जहां बांगलदेश आज हम देखते हैं अगर पाकिस्तान की national assembly की बात की जाए तो वहाँ पर जादा seats किस के पास थी Eastern Pakistan की Western Pakistan जैसे की Indian लोकसभा, right, our parliament लोकसभा so लोकसभा में representation है from different constituencies तो इसी बिना पर मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपको क्या लगता है कि जो पाकिस्तान की national assembly है उस time पर किस की seats जादा होंगी Western Pakistan की या Eastern Pakistan की constituencies की answer is Eastern Pakistan constituencies अब आप कहेंगे, सर ऐसा क्यों क्योंकि अगर हम area wise देखें तो Western Pakistan जहाँ पाकिस्तान है वो बड़ा लगता है और Bangladesh it seems quite small in comparison to this Pakistan लेकिन reason इसका ये है कि Eastern Pakistan यानि कि Bangladesh की जो population है वो significantly higher थी with Western Pakistan in comparison to Western Pakistan अब आप कहेंगे कि सर इससे political imbalance का क्या relation है देखें सीदा relation है जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक division of seats 300 seats की पाकिस्तान की national assembly थी पहली बार एक ऐसा मौका आया था पाकिस्तान के इतिहास में कि 1970 में जनरल assembly election हुए ये कहा जाता है कि बहुती जदा fair elections थे 1970 के जी हाँ आजादी के बाद से पहली बार full-fledged general assembly election हुए 1970 में तब तक हमने तो कितनी बार general assembly election करा लिये थे और बांग्रदेश के creation से पहले के तो last election साबित हुए अब इस election में 300 seat थी plus 13 13 seats were reserved for women और उसमें से भी 7 seat जो थी वो बांग्रदेश यानि के eastern Pakistan में थी और 6 seat जो है western Pakistan में थी अब अब इन 300 में से भी 162 162 जो seat थी वो आपकी थी eastern Pakistan की side और eastern Pakistan में जो सबसे prominent party थी और आप मान कर चलिए कि एक मत जिसको support था वो थी अवामी league जिसको lead कर रहे थे शेक मुजबर रहमान अब चलते है western Pakistan की तरफ western Pakistan में जुल्फिकार अली भुट्टो इनकी party PPP चुनाव होता है और चुनाव के बाद 162 में से 160 seat पर जीती है अवामी league और जो 7 seats थी मैंने बताए न आपको 13 में से 7 seat जो women के लिजर्व थी उस 7 की 7 seat पर भी जीती है अवामी league अब इधर देखते है western Pakistan में western Pakistan में केवल 81 seat पर PPP जीती है बाकी जो 6 seat थी 6 में से 5 seat women की वो जीती है अब difference क्या आया इससे अरे difference सीधा सीधा यह आया अगर पाकिस्तान की assembly national assembly अगर 300 का हम count करें तो 300 में से जिसके पास 151 seat की बहुमत होगी वो पाकिस्तान में सरकार बनाएगा यानि के वो पार्टी अब केवल eastern Pakistan ही नहीं western Pakistan को भी lead करेगी तो आप कहेंगे कि यार ये तो बात ठीक है हम east और west में division क्यों कर रहे हैं ये division हम नहीं कर रहे हैं ये division खुद जुल्फिकार अली भुटो के comment से निकला था जुल्फिकार अली भुटो नहीं चाते थे कि east यानि के eastern Pakistan यानि के बेंगॉली प्रोविंस से ये बेंगॉली based party ये राज करे western Pakistan पर भी और ऐसे में इन्हों एक statement दे दे थी I would say that was a loose statement उधर तुम इधर हम तो शेक मुजबर राहमान ने कहा कि अच्छा चलिये तो फिर ऐसा ही सही इस national assembly के एलेक्शन के बाद जब इन्हें मौका मिलना चाहिए ता सरकार बनाने का जुल्फिकार अली भुटो ने collide किया with the president of the time of Pakistan और इनको मौका ही नहीं दिया सरकार बनाने का इसके बाद इनकी पार्टी ने एक नई campaign स्टार्ट करी six point campaign कहा कि यह हमारी मांगे हैं कि आप eastern पाकिस्तान को autonomous region घोशित करिए पाकिस्तान का साथ बना रहेगा लेकिन हमारी कुछ स्वाइपताएं होनी चाहिए क्योंकि हमें लगता है कि western पाकिस्तान जो हमारे साथ unfair कर रहा है military establishment में कौन है western पाकिस्तान के जनरल्स political establishment में कौन है western पाकिस्तान के लोग और जो legitimately हम जीत रहें वो भी नहीं करने दे रहे तो ऐसे में इस six point program के बाद देखा गया कि जो provincial election थे उसमें भी आवामी league ने जंडा फैरा दिया अब ऐसे में क्या अब आप सोच रहे होंगे क्या शेक मुझिबुर रह्मान की पार्टी ने इस्टन पाकिस्तान में नहीं लड़ा था चुनाओ जी लड़ा था चुनाओ एक भी सीट नहीं निकली थी क्या शेक मुझिबुर रह्मान की आवामी league ने western पाकिस्तान में नहीं लड़ा था चुनाओ लड़ा था लेकिन एक भी सीट नहीं निकली थी इनकी भी महाँ पर तो यानि के इनका जो hold था जैसे इनको 160 मिल गई तो इनका होल डीस्टन में था और इनका कुछ होल वेस्टन में था और इनकी इनकी इतने नंबर्स कम की हो गए इसके बीछे कारण है कि इनके competitor में और भी कहीं सारी parties थी जैसे Muslim League कयूम ऐसे और कुछ Islamic parties थी तो इनकी सीर तुम्हाँ पर बट रही थी लेकिन यहां पर एक छत्र इनको support मिल रहा था तो यानि कि यह आपकी बात आपको पता लग गई कि यह पोलिटिकल इंबैलेंस चल रहा था राइट लेंड्स लाइट विक्ट्री होती है अवामी लिए कि इससे connected है आपको मैंने भी समझाया और cultural difference थे वो नहीं चाहते थी कि Bengali based parties that should actually have hold or hold Pakistan अब operation searchlight शुरू होता है क्योंकि मैंने आपको बताया कि मुझब रह्मान ने मांग करनी स्टार्ट कर दी कि हमें चाहिए autonomous region तो ऐसे में western Pakistan से based army generals ने operation searchlight स्टार्ट किया कि जो भी पाकिस्तानी हकूमत के खिलाफ आवाज उठा रहा है उसको दबा दीजिए means to crush the rebels this operation स्टार्ट लेकिन ये और ज्यादा negative साबित हुआ पाकिस्तान के लिए क्योंकि अभी तो वो autonomous region की मांग कर रहे थे अभी searchlight operation ने प्रूफ कर दिया कि और कोई रास्ता नहीं है हमें अब चाहिए एक अलग nation तो मुझब रह्मान और फिर मुक्ती बाहिनी जो एक armed group बना और का जाता है कि इसको train किया Indian intelligence agencies ने और फिर मुक्ती बाहिनी क्योंकि इस train थी और means was actually equipped with weapons which were provided by India तो दे वर fighting side by side with Indian army जिससे की अब ये जो लड़ाई थी ये कोई Indian army पाकिस्तान के साथ के वल नहीं लड़ रही थी ये एक तरीके से civil war बन गया था और वहां हम humanitarian ground पर और खुद अपने area के stability के लिए क्योंकि वहां पर जो क्राइसिस हो रहे थे उससे immigrant immigration की population means illegal immigrants बढ़ रहे थे हमारे नॉर्थ इस्टन रीचन में तो हमारे लिए भी domestic security issue था तो इस ground पर हम कह सकते हैं कि India intervened for the liberation of Bangladesh इंडो बांगला कोपरेशन हो जाता है जिसकी मैंने बात कई मुक्ती बाहीन सपोर्ट मिलता है अब इसके बाद creation हो जाता है बांगलादेश का राइट अब इस creation के बाद होता क्या है शेक मुझबुर रह्मान की सरकार बनती है और यह कहा जाता है कि starting के कुछ दिनों में त तो इंडियन गौर्नमेंट का सपोर्ट था इंडिया हेल्प बांगलादेश इंडिपेंडेंस नाइटीन सेवेंटीवन और दोजार इकिस में पचास साल हो गए मुझबुर रह्मान ने सरकार बनाई अब इसके बाद जाहिर सी बात थी कि क्योंकि इंडिया का मेजर रोल है तो इंडिया पहला वो देश बना जिसने डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टैबलिश किये और रिकागनाइज किया कि बांगलादेश इस सेपरेट नेशन राइट अब यहां पर एक बहुत चीज़ जाधा इंपोर्टेंट है इंटरनाशनल रिलेशन और नॉट जस्ट अब पाकिस्तान एज़ नेशन का जो आइडिया है उसकी डिफीट थी जिनना ने क्या कहा था कि धर्म के नाम पर एक राष्ट चाहिए मुसलिम्स का एक नेशन होगा तो वो सिक्योर होगा वो प्रॉस्पर करेगा लेकिन अगर धर्म के नाम पर कोई राष्ट सिक्योर होता और प्रॉस्पर करता तो फिर ये डिविजन होता क्यों यानि के इससे में पता लगा कि वहाँ पर रिलीजिन एजन आइडिया एज़ बेस अफ नेशन गॉट डिफीट तो ये एक तरीके से हमला केवल पाकिस्तान की टेरिटरी पर नहीं था ये पाकिस्तान एज़ नेशन का जो आइडिया था जिसके बेसिस पर वो इस्टेबलिश हुआ उस पर भी था और साथ में जीत थी उस आइडिया की जिसके बेसिस पर इंडिया कार्वाउट हो रहा था यानि के अलग अलग धर्म के लोग सब मिलकर रह सकते हैं विदर कैन बी यूनिटी इन डावर्सिटी और ये ये पर वियापार के लिए वियापार के लिए क्यों आए क्योंकि बिटेन में स्थापित जो फैक्टरीज थी उनको जरूरत थी नई मार्किट्स की उनको जरूरत थी अपनी फैक्टरीज के लिए रॉमेट्रियल की और अपनी टर्म्स पर वो चाहते थी तो यानि के बिटिश राज का जो कैपिटलिजम है पूंजी वाद है उसकी भूख थी उसको फ्यूल चाहिए था और इस वजह से उस फ्यूल को भरने के लिए भारत और अन्य देशों को गुलाम बनाया गया तो यह जो गुलामी है यह पूंजी वाद के विचार से जुड़ी हुई थी और इसमें हमने शोशन देखा हमने देखा कि कैसे there was huge disparity which was created एक ही तरीका था वो था socialism यानि कि अब जो सरकार बनेगी वो गरीब शोशित के लिए काम करेगी क्योंकि जब मैंने आप से कहा कि nation जो है territory से बनता है population से बनता अगर population weak है population गरीब है तो देश कैसे समर्द बन जाएगा तो population को तो मजबूत करना पड़ेगा ना तो सरकार को इस गरीब तब के पर ध्यान देना होगा जब यह elevate होगा तो देश elevate होगा तो सेम आइडिया पर बांगलादेश बना था राइट तो इस एकस्टेंशन आइडिया और इंडिया और इंडिया और कहानियों में अच्छी चीज़े ऐसा नहीं है कि हमेशा चलती ही रहें तो ऐसे ही कुछ चेंज़िस आता हैं बांगलदेश में भी सबसे पहले तो समझते हैं कि बांगलदेश की कंडिशन कैसी थी बांगलदेश में पौर्टी थी भी सरकार के पास जरूरी रिसोर्स नहीं थे अब जैसे कि मैंने का स्टोरी में ट्विस्ट आता है अब इन मुद्दों पर काम करने लग गए थे infrastructure and these things they started working but शेक मुझबुर्रह्मान का हो जाता है assassination अब ये तो important pillar थे बंगलदेश के बंने के ये तो important pillar थे इंडिया बंगलदेश relation के अब इनका assassination हो जाता है और ऐसे में shift आता है इंडिया बंगलदेश relations में अब आप कहेंगे सर शिफ्ट क्यों आ रहा है creation तो हम नहीं करा है ना बंगलदेश का तो जो भी नया leader होगा क्या वो इस बात को नहीं मानेगा कि इंडिया का major role रहा है और इंडिया can contribute in its development देखिया हमेशे ऐसा नहीं होता क्योंकि matter ये भी करता है कि leadership किसके पास आ रही अब leadership आती है नए leader के पास जिया और रह्मान जनरल जिया और रह्मान अब जो लोकतंतर की आस थी वहाँ पर जो democracy की एक उमीद थी अब वो कहीं खो जाती है after general जिया और रह्मान और ये inclination दिखाते है कि अब बंगलदेश को एक नई identity के तोर पर उभरना होगा वो identity जिसके base पर पाकिस्तान बना था यानि के emphasize on Muslim identity तो यानि के ये जंग जो है वो केवल territory की नहीं है ये idea की भी है कि बंगलदेश as an idea है क्या आप में से कहीं लोग सूचते होंगे कि सर ये क्या भकवास बात है मतलब इससे क्या हो जाएगा आपको लगता होगा कि ये सैकुलरिज्म Muslim as an identity ये तो कुछ शब्द है कहीं पर लिख दिये जाएं तो कोई इतना माईने नहीं रखता मैं बताना चाहूंगा कि reality is shadow of our ideas यानि कि जो वास्तविक्ता है वो हमारे विचारों की ही चाया है अगर आपने Muslim identity के basis पर फोर्ज किया बंग्रदेश को तो इसका सीधा सीधा मुझे बताईए प्रभाव आने वाली जो policies होंगी बंग्रदेश की सरकार की उस पर होगा कि नहीं होगा अब जब बंग्रदेश की हुकोमत की जो policies हैं वो Islamic credentials से decide होंगी तो मुझे बताईए ऐसी सरकार की जो schemes होंगी उस पर फर्थ पड़ेगा तो ऐसे में जो outcomes होंगे in economic sector, in political sector, in social sector उस पर भी impact होगा कि नहीं होगा इस वज़ा से ideas matter अगर कहीं पर भी diversity है किसी भी area में तो वहाँ पर एक identity को forge करना कि यही है बस देश का identity तो वो मैं कहना चाहूँगा कि उस पूरे देश के लिए नामा कूल है it's not good because it will create resentment और resentment से कभी भी देश आगे नहीं भड़ता right so he revived relations with Pakistan and China तो अब आपको लग रहा होगा कि यह तो बिल्कुल anti-India stand लेकर बैठ गए जी हां कुछ ऐसा ही चल रहा था और यह कहा जाता है कि ऐसा उन्हें इसलिए किया क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि Bangladesh के वल इंडिया पर dependent रहे वो diversify करना चाहते थे so that he can gain in you know whatever he can तो गलत ही होगा हमारे इंटरेस्ट के लिए तो गलत ही होगा right because Pakistan and China going to use Bangladesh against India इसके बाद ऐसा नहीं है कि इंडिया ने कुछ नहीं क्या Indian means Indian Prime Minister Indra Gandhi जी she was making effort to actually build bridges क्योंकि हमने जो investment किया था हमें उसको retain करना था लेकिन कुछ ज्यादा fruitful नहीं ही रहे क्योंकि मिस्टर रियाउज जियाउर रह्मान अपना inclination बना चुके थे अब इसके बाद एक major change आता है उसके बाद देखता है कि हम एक decline दिखता है इंडिया बंगलदेश relation में वो था इंडिया का step to build फरक का बराच अब आप कहेंगे प्रोजेक्ट से इंडिया बंगलदेश relation में क्या impact होगा सर जी होगा देखिए सबसे पहले समझते हैं फरक का बराच है क्या बराच समझते हैं अगर मान लीजे को रिवर है उसके रिवर के फ्लो को हमें डावर्ट करना है कुछ पार्ट को फ्रू इस सका पर्पस क्या था यह रिवर का पानि आप देख रहे होंगे दो जगे एक तरफ हुगली है और दूसी तरफ यहां पर जा रहा है जिसको हम पदमा खैते हैं जो बंगलदेश में चली जाती है बेराज बनाकर हमने वाटर का एक पॉर्शन डावर्ट कर दिया हुगली की तरफ यानि कि अब जो पानी यहां पर जाएगा वो कौन कंट्रोल करेगा इंडिया कंट्रोल करेगा और आपको पता है बांग्रदेश में भी significant amount of population at that point of time was dependent on agriculture और agriculture के लिए छेप पानी तो ऐसे में इनको सबसे पहले तो इनके agriculture को भी नुक्सान तूसरा इनका यह कहना था कि जब गर्मियों का time होता है तो उस time पर यहां पर पानी कम हो जाता है और जिस time पर हमें पानी की ज़रूद नहीं होती जब आपके पास भी और फ्लो होता है तो उस time पर आप हमारे तरफ और फ्लो सिल्टिंग की problem थी तो ऐसे में अगर हम रीवर का flow यहां पर बढ़ा देते हैं तो सिल्टिंग मतलब जो जमा हो जाता है रेज जमा हो जाता है वह clear होगा और ऐसे में यह जो पोर्ट है यह अपना efficiently काम कर पाएगा तो यानि कि हम अपने इंट्रस्ट के लिए कर रहे थे औ वाटर में यह केवल हम इसले कर रहे हैं क्योंकि यह हमारे मेजर लिए कोलकाथा पोर्ट को में प्रिजर्व करना है यह सिर्फ हम इसले कर रहे हैं तो वी आर गुंग टो एंशूर अडिक्वेट अमांट अफ फ्लो इस गोई टोड़्स पद्बा यह इंडिया का स्टेंट लेकिन बंग्रदेश को यह ठीक नहीं लगा और ऐसे में दिस एक्चली लेट वट डिकलाइन इंडिया-बंग्रदेश रलेशन बंग्रदेश ने का हमारे एन्वार्मेंटल री मिस एन्वार्मेंट को भी खत्रा है एकॉनमिक इंपक्ट भी होगा फिशरी इंपक्ट रहेगा इन्होंने का कि देखिए गंगा जो है वो इंटरनाशनल रीवर है अगर एक देश से दूसरे देश में आ रही तो ऐसे में आप उस पर ओटोनमस डिजन कैसे ले सकते हैं अगर पानी हमारे छेत में भी आ रहा है तो हमसे भी सलह मशवरा करना चाहिए था तो ऐसे म जो जियाओर रहमान हैं वो कहते हैं कि एक आइडिया है आइडिया यह है कि सार्क नेशन्स बनाईए आप एक सार्क ग्रुप बनाईए साउथ एशन नेशन्स की और रीजनल कोपरेशन और यह छोटे-छोटे देश मिलकर काउंटर बैलेंस करेंगे इंडिया को ऐसा क्यों क्योंकि जियाओर रहमान कहा रहे थे कि देखिए इंडिया साइज में एकॉनमी में कई सारे फैक्टर्स में इन छोटे-छोटे देशों से जादा उपर है पांगलदेश हुआ नेपाल हुआ भुटान हुआ शिलंका हुआ तो हम साथ आ जाते हैं तो यानि कि सार्क का जो आइडिया ये कंसेप्चिलाइज कर रहे थे वास्तू बैलेंस इंडिया लेकिन उसके बाद एससेनेशन हो जाता है जेवर रहमान का और उसके बाद हम देखते हैं कि बांगलदेश की पॉलिसी में बड़ा चेंज आता है अब यहां से मैं कहना चाहूंग इस बात को आप स इंडिया के साथ क्या रोका था नहीं यानि कि यहां पर मैं पता लगता है कि बांगलदेश ने जियो एकॉनमिक्स को प्रियरिटी दी जियो पॉलिटिक्स को बैक सीट में रखा यानि कि अगर जोग्राफिकली इंडिया इतना ज्यादा हमसे कनेक्टिड है और खुद के मुद्धे पर सारा रिलेशन को खराब करके रखें अब यहां पर आप कंपेर कीजिए का पाकिस्तान से पाकिस्तान ने आज तक जियो पोलिटिक्स को प्रेफरेंस दी है और जियो एकॉनमिक्स को बैक पर रखा है और इस वज़े से देखिए पाकिस्तान के हालात क्या ह है और इसी वज़े से अभी कुछ महीने पहले पाकिस्तान ने एक वाइट पेपर रिलीस किया means official document रिलीस किया कि उनकी अब आगे क्या प्लाइनिंग और वो कह रहे हैं कि अब हम जियो एकॉनमिक्स को प्रात्मिक्ता देंगी means now if there are disputes between India and Pakistan that won't actually stop trade relations to improve right तो यह एक सिल्वर ल जरीया क्या है एक तो हम जो पैडि है राइस है उसको export करते हैं उससे कमाई होती है जूट प्रड़क्ट्स हैं उसको export करते हैं उससे कमाई होती मेजरिटी फॉप्लेशन एगरी कलचर पर dependent है लेकिन वह एक्रिकलचर इतना efficient नहीं है तो जाहिर सी बात है अपनी एकॉनमी क आप ऐसा नहीं है कि हम इहाँ पर heavy industries लगाएंगे, you know, cement industries and big projects. We can not do that. So why not support industries which require minimum investment and minimum support by government. Government support कर देगे in terms of policies. Tax rebates देदेगे, export पर रबेट देदेगे, import पर रबेट देदेगे. Right? Enabler बन जाएंगे. So I see we choose किया, I see industry. For example, textile industry, pharma industry, right? अब जिस ताइम पर वो ये कर रहे थे, उस ताइम पर इंडिया में क्या चल रहा था? इंडिया भी उस ताइम पर balance of payment crisis की तरफ बढ़ रहा था. यानि कि इंडिया में भी जितना जादा हम import कर रहे थे बाहर से, उतना जादा हम export नहीं कर रहे थे. तो जाहिर सी बात है, foreign exchange reserve, यानि कि जो हमारे पास हमें चाहिए foreign exchange जिसके तो हम trade करते हैं, वो मात इतना रह गया था, in 1991, when this situation got worsen, कि हम किवल तीन हफ़ते का import कर सकते थे, अब जाहिर सी बात है, कि इंडिया को भी transform करना था, बंग्रिदेश को भी transform करना था, तो इन दोनों ने सोचा, कि जो सार्क सार्क कह रहे थे जिया और रह्मान, क्योंना सार्क को as a, as a, ऐसी ग्रूपिंग की तरह हम इस्तमाल करें, जिससे कि हम आपस में ट्रेट बढ़ाएं, अगर हमने आपस में ट्रेट बढ़ाया, तो सब के लिए फायदा है, तो ऐसे में, economically stark turned out to be beneficial, अब 1991 में, बंग्रदेश बाइ, वस एक्टली, इसमें की इंडिया ने भी contribute किया majorly, तो जाहिर सी बात है, यह एक positive note रहा, इंडिया-बंग्रदेश relations का, इसके बाद 1991-1996 में, अब वहाँ पर democracy का scope दिखता है, और BNP सरकार बनाती है, बंग्रदेश Nest List Party, धान से सुनिएगा, दो parties हैं बंग्रदेश में major, एक है अवामी लीग और एक है BNP, BNP की लीडर, मिस्स खालिदा जिया, शी इस विडो आफ जनरल जियाओर रह्मान, जियाओर रह्मान, इंडिया के anti-strand रखे थे, राइट, चाइना और पाकिस्तान के करीब थे, और ये हमें अभी तक देखने के लिए मिलता है, कि जो बंग्रदेश नेशलिस्ट पार्टी, जब वो सरकार में आती है, तो उसका inclination पाकिस्तान की तरफ और चाइना की तरफ रहता है, और जब अवामी लीग सत्ता में आती है, तो इंडिया एश्वर हो जाता है कि अब हमारे रिलेशन बंग्रदेश के साथ अच्छे होंगे, अब जो हम प्रोजेक्स लाना चाहरे हैं, नौर्थीस के साथ करने के लिए, अब वो आसानी से काम हो जाएंगे, तो ऐसे में बंग्रदेश रिटर्न टू डेमोक्रिटिक्स और रिलेशन जो है कुछ हद तक इंप्रूफ होने शुरू हुए, कुछ हद तक, बंग्रदेश और इंडिया दोनों ने ऐसे दो रहाए पख़ड़े थे, उनोंने liberalization, privatization, globalization को अपनाया, liberal policies को अपनाया, इससे investment आना start हुआ, job creation होनी start हुई, लेकिन पाकिस्तान में उस टाइम पर क्या चल रहा था, पाकिस्तान में चल रहा था, unstability in politics, bombing Islamabad, तो ये पाकिस्तान में चल रहा था, military overthrow कर रहे है government को, poverty, shattering economy, so these were the crisis, तो हमें इसमें नहीं पढ़ना था, तो ऐसे में हमने देखा कि India और Bangladesh policy level पर भी एक तरह से एक जग़े खड़े थे, 1996 में जो नेक्स टुनाव हुए तो उसमें आवामी लीग आती है, शेक हसीना, शेक मुझिबूर रह्मान, बंगा बंधू, जिन्होंने बंग्रदेश को establish करने में major contribution किया था, ये उनकी बेटी है, उस assassination में ये बच गई थी, क्योंकि ये उस दिन घर में नहीं थी, the whole family was killed, so इन्होंने finally जो फरक का बराज, गंगा रीवर को लेकर जो dispute था, वो resolve हुआ, और यहां पर एक agreement हो गया, कि गंगा से कितना water किसकी तरफ जाएगा, तो it was a major achievement in India and Bangladesh relations, तो इससे हमें क्या पता लगता है, कि अपने relations को आप आगे बढ़ाईए, economically engage कीजे, और जो political issues हैं, वो धीरे धीरे resolve हो जाएँगे, जब economic interdependence बन जाएगी, जब आप दूसरे की जरुद बन जाएगे, और दूसरा आप की जरुद बन जाएगा, तो छोटे छोटे मुद्दे होते हैं, वो तो result हो ही जाते हैं, right, तो इंडियो बांगलादेश relations further improved after this, अब इसके बाद, during this time what happened, the rate of savings in Bangladesh were not that fine, आप कहेंगे, आप सेविंग की बात कहां से आगई, देखें हम बात करें कि बांगलेश transform हो रहा था, तो ऐसे में export तो बढ़ा, लेकिन देखें कोई भी जो developing nation होता है, उसमें अगर saving rate अच्छा रहता है, यानि कि आप saving करें हैं, small saving scheme में डाल रहें हैं, बैंक के पास रख रहें, तो उस पैसे का होता क्या है, वो further loan दिया जाता है, to different companies, जिससे कि वो नई factories लगा सकें, और नई factories लगाएंगी, तो नई लोगों को jobs भी मिलेगी, कुछ production भी होगा, अब जब ऐसा हो रहा होगा, तो आप skill भी develop करेंगे, तो कहने का मतलब यह होता है, कि जो developing nations होते हैं, वहाँ पर पैसे की जरुत होती है to invest, तो अगर आप save करते हैं, तो उसका एक positive impact पड़ता है, on economic growth of that nation, I am talking about developing nations, ठेक है, खेर Bangladesh was slowly progressing, and because of this agriculture export, और this Chittagong port, जहां से उन्हें trade, अच्छा करना start कर दिया था, अब reasons of slow growth क्या क्या थे, too much focus on economic reforms, लेकिन अभी भी जो कानून थे, तौर तरीके थे, वो पुरा नहीं थे, अभी तक trade deficit चल रहा था, trade deficit का मतलब यह होता है, कि आप import अभी भी जादा कर रहे हो, export आप कम कर पा रहे हो, जो net foreign earnings उनको हो रही थी, वो actually जो यह produce कर रहे थे, उसकी actual value से तो बहुत कम थी, low level of human development, education, health, skill, इसमें poor थे, और मुझे बताईए, अकर आप education में, health में, skills में poor हैं, तो क्या वो देश कभी भी economically prosper कर सकता है, जब economically prosper नहीं कर सकता, क्योंकि जनता ही पढ़ी लिखी नहीं है, जनता है healthy रही है, there's a lot of expenditure going on on this, तो जाहिर सी बात है नहीं होगा, और जब economically prosper नहीं होगे, तो फिर militarily prosper कैसे हो जाएंगे, और militarily prosper नहीं होगे, तो आपकी security जो है, अब इंडिया की बात करते हैं, इंडिया के पास क्या-क्या positive चल रहा था, LPG हम लाए थे, liberalization, privatization, globalization, Mr. PV Narsimmar Rao, was Prime Minister at that point of time, finance Mr. Manmohan Singh, FDI आ गया था, foreign act investment आने लग गया था, जब companies को लगा, अच्छा, इंडिया में आसानी से invest हो सकता है, जब यहां पर investment होने लगा, factories develop होने लगी, तो हम कुछ quality products भी बनाने लग गए, तो हमारे export भी होने लग गए, साथ में inflation हमने control करके रखा था, inflation control रखा, तो जाहिर सी बात है, जो हमारी खुद की population है, वो consume भी करेगी, और जब वो consume करेगी, खरीदेगी, भी अगर price कम होंगे, तो खरीदना असान होगा, और जब खरीदेगी, तो जाहिर सी बात है, फैक्टरी वाला करेगा, यह तो बेचा जा रहा है, और consume जनता कर रही है, तो चलिए और produce करते हैं, और produce करेंगे, तो और लोगो, जॉब भी मिलेगी फैक्टरी में, तो ऐसे में competition भी improve हो रहा था, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर आया, तो banking, insurance, कितने सरे सेक्टर में, प्राइवेट कमपनी आ गए, अब प्राइवेट कमपनी आई, तो इससे फायदा क्या हुगा, अब आपको better innovation मिलेंगे, जैसे आज मैं ये use कर पा रहा हूँ, आप ये सब देख पा रहे हैं, आपको ये लगता इसका एक reason competition है, अगर एक ही company होती, government company होती, वही internet देती, तो आपको लग रहा है कि आपको इतने आसान शर्तों पे, आसान दरों पर आपको मिल जाता, नहीं मिलता, मुझे याद है वो time जब 6 महीं ने आपको wait करना पड़ता था, तब जाके आपको internet connection मिलता था, रिश्वत भी देनी पड़ती थी कहीं बार तो, ऐसे हालात थे, लेकिन competition हुआ तो accessible हुआ, net accessible हुआ तो कितने सारी industries develop हो गई, कितने आसानी से लोग skill up करने लग गए, so these are the positive factors of these policy changes, और यहां पर मैं कोट करना चाहूँगा, एक book है, Why Nations Fail, there's a book, Why Nations Fail by Darren Ace Moghloo, वो एक बात कहते हैं, बहुत ही खुपसूरत बात है, वो कहते हैं कि किसी भी देश का भविश्यक क्या होगा, वो वहां के जो political institutions हैं, और जो economic institutions हैं, उस पर depend करता है, और Bangladesh और इंडिया की स्टोरी में यह बात सठीक बैठती है, पाकिस्तान देख लिजा, क्यों इतना जादा पीछे हैं कहीं सारे factors में, यह बात जादा की स्टोरी में यह स्टोरी आज़। है लिए टो एकॉनमें कहीं सारे आज़ पर विखे थी, प्लेक अंगी ने किसी दिशक इंडिया बनाइं, भंग्रादेश करपा है क्योंकि एसी नेतिया बनाइं, बनाइं, बनासी बनाइं, जब ऐसे इंस्टिटूशन से राइट इंडिया ऑल्सो गेव टैरिफ कंसेशन तु बंग्रदेश क्योंकि परोसी उससे संबंद बनाकर रखना पता है कि उसके ट्रेड डेफिसित हो रहा है तो हमने का कि चलिए 47 47 गुट्स की तो हम ऐसे लिस निकालते हैं जिस पर इंपोर् इसे रखेंगे जिसमें की आप महरत हासिल करें हुए हैं जैसे की टेक्स्टाइल तो बंग्रदेश क्यों अच्छा ऐसा करेंगे आप बिल्कुल करेंगे अब तो इससे फायदा क्या होगा बंग्रदेश के जादा प्रोडट्स इंडिया में बेचे जाएंगे और बेचे होंगे तब ही हम उनके साथ उनका जो लेंड है वहाँ पर हम उन प्रोजेक्टS को ला पाएंगे जिन प्रोजेस्ट के ति हो हम North East में पहुँच पाएंगा असानी से तो एक तरीके से यहां पर अगर हम उन्हे कुछ leverage दे देंगे, तो वहाँ पर हम काफी सारा पैसा बचा लेंगे, to bring prosperity in north east, security in north east हर ये बासन में अब 2001 और 2006 के बीच में जो government आई, उसने सारा game खराब कर दिया coalition government आती है और ये coalition government के time पे जो आसाम में सेशिनिस्ट group, उल्फा उसको वहाँ पर पनहा दे दी जाती है, पता लगता है कि वहाँ पर मौजूद है और साथ में कई सारे जो terrorist group हैं उनको भी वहाँ की सरकार पनहा देने लगती है तो इसके बाद तो इंडिया बांग्लदेश relations deteriorate, यानि कि अब तो बांग्लदेश कि रीजन का इस्तमाल इंडिया की security को compromise करने के लिए हो रहा है इसके बाद 2008 time change होता है आवामी league आती है और आवामी league आती है तो जाहिर सी बात है अब इंडिया के relations better होंगी 2004 से 2009 के बीच में UPA1 थी, 2009 से 2014 के बीच में जो government थी, दुबारा Congress की UPA2 उस time पर finally ये हुआ कि चलिए जो major dispute हैं जैसे land boundary agreement और आपका तीस्ता water इसको resolve करते हैं तो काफी हद तक resolve करने के हम करीब आ गए थे लेकिन ममता बैनर जी West Bengal इनका ही कहना था कि देखे इससे पहले जो आपने गंगा water treaty करी थी उसकी वजह से West Bengal के interest हुए है compromise इस वजह से I'm not agreeing on that तो ऐसे में आप कहेंगे भई National Government अगर चाहेगी तीस्ता water पर अपना डिजन देने की तो फिर West Bengal के CM क्या कर सकती है देखे water जो है state subject है तो ऐसे में state government को confidence में लेना भी जरूरी है तो यानि कि आपको पता लगा कि यहाँ पर national government and state government का सिंक में ना होना हमारे इंडिया बांग्रदेश relations पर एक impact डाल रहा है इसके बाद बांग्रदेश कोपरेटेट क्योंकि यहाँ पर शेख हसीन आ चुकी ती और ने का कि क्या problem है आपको इंडिया ने का कि आपसे पिछले वाली सरकार ने कितने सारे आतंगवादी समूग वहाँ पर रहने दिया तो आमी लीग ने का अब देखिया आप क्या होगा उनने आर्मी को strict instructions दिये that we have to clean sweep any test group which is in Bangladesh territory क्योंकि यह compromise कर रहे हमारे friend इंडिया के साथ relations को तो जाहिर सी बात है वहाँ पर actions start होने लगे तो जाहिर सी बात है उससे इंडिया और बंगलदेश के relations better हुए साथ में हमने extradition treaty sign करी यानि कि कुछ भारत से जो criminal बंगलदेश में जाकर छुप जाएंगे तो उनको collar पकड़के हमारी police आसानी से ला पाएगी वहाँ पर उनकी कोट उसमें ज्यादा पंगा नहीं करेगी एक्स्टरडिशन treaty सेम इस विद बंगलदेश इसके बाद हम कह सकते हैं आवामी लीग वस इलेक्ट इन 2014 इन 2016 तो 18 तो इससे तो क्या हुआ हमारे लिए एक बैटर यू किन से मौका मिला कि यानि कि अब continuity रहेगी तो यानि कि अगर हम 2014 में कोई project हमने सोचा कि this will be the rail link, this will be the highway अगर सीम सरकार repeat हो रही है ऐसी सरकार जो इंडिया के favor में है तो जाहिट सी बात है इन projects के complete होने, function होने में हमें क्या होगा एक आसानी मिलेगी अब current dispute क्या है एक तो है land dispute हाला कि land dispute 2015 में मोधी सरकार ने agreement sign किया और उसमें exchange हो गए enclaves लेकिन हमें समझना पड़ेगा कि है क्या ये पंगा देखे boundary issues में enclaves का issue है, enclaves हैं क्या British हुकूमत ने Mr. Redcliffe को बुलाया था Redcliffe जो एक barrister थे बुलाया इस वह से था कि देखे आप इंडिया में formally तो आपने work किया नहीं, तो आप एक neutral perspective से इंडिया और पाकिस्तान का division करेंगे, Redcliffe साब ने थानों के हिसाब से इस area में division कर रहे थे यानि के British time में जे थाने के अंदर का जो area आएगा ये इंडिया का ये वाला थाना पाकिस्तान का अब ऐसे में एक area था बेरूबारी, तो ऐसे में ये माना गया, Redcliffe साब ने कहा कि ठीके बेरूबारी वाला थाना वो इंडिया की साइड आएगा लेकिन जो final award इन्होंने घुशत किया, जो final award means, जो final official declaration था उसमें बेरूबारी वाला जो area था वो missing था, उसके बारे में कुछ बोला ही नहीं miss out हो गया, miss out हो गया तो ये बात पकड़ ली, पाकिस्तान ने पाकिस्तान ने का कि देखी, ये area तो पाकिस्तान का है, यानि कि Eastern Pakistan का ये उस टाइम की बात चल रही है अब ऐसे में इंडियन साइट पे नहरू जी थे, नहरू जी इसको एडवाइस किया गया कि सर, ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान का है, जबकि रेड कलिफ साब ने मीटिंग्स में डिसकस किया था कि area इंडिया का है तो आप forces लगाईए, इनकी बात मत सुनिये और ये area इंडिया का ही रहेगा फाइनली ये हुआ कि हमें peacefully resolve करना है इस issue को चलिए, फिर इसके बाद हम इसको resolve कर देते हैं, तो इसके बाद हुआ नहरू noon agreement, ये बात है 1958 1958 में agreement sign हुआ और कहा कि चलो ऐसा करते हैं, बेरू बारी जो एरिया है जो जल्प वही गुडी डिस्टिक और वेस्ट में पढ़ता है इसको आधा-धा बाट लेते हैं चलिए भाई बाट लेते हैं अब इसके खिलाफ petition चली गई Supreme Court में कि भाई आप कैसे बाट लेंगे क्या भारत का सविधान सरकार को ये इजाज़त देता है कि आप भारत के किसी छेतर को परोसी देश को दे दीजे कैसे दे देंगे आप क्या executive action से दे देंगे या फिर इसके लिए आपको पर्लिमेंट की permission लेनी चाहिए तो कैसे इस agreement से आप ऐसा कर सकते हैं यह मुद्ध उठा आपके सब्सक्राइब कर सकते हैं आपको सरकार सकती है लेकिन यहां पर जो है आप इस स्टेट की तोड़ा भी एरिया उस एरिया को सो भी अगर आप दूसरे को देना है कि बाउंडरी चेंज और हैंसा भाउंडरी चेंज हम आर्टिकल 3 के अंदर नहीं करेंगे कि आर्टिकल 3 ये नहीं कहता कि आप अपने दे सकतें शीघ्नि कर सकते उसक्ते लिए आपको कुई 368 का रूट Constitution amendment आपको प्रॉपर लाना होगा यह हुआ कि चलिए ऐसा ही करेंगे आपको ऐसा फॉर्मल लाना पड़ेगा हला कि उसके बाद की बात है यह तो 1960 की बात है 69 में जब रिव्यू हो रहा था यह डिजन विद रिगार्ट टो एक्चेंज ऑफ एंकलिव तो सुप्रिंग कोट ने यह भी बात मान ली कि देखिए अगर एक्चेंज कर रहे हैं एक्चेंज का मतलब है कि हमारे भी कुछ एरिया हैं जो उसके पा पास हैं ऐसा कैसे हो सकता है जी हां होता है कैसे जो फॉर्मल एनॉंस्मेंट हो उसमें तो आपने बाउंडरी को डिवाइट कर दिया लेकिन जो एड्मिस्टेशन को कारवाही करनी थी इन एरियास को फॉर्मली एक्चेंज करने की एक नया देश बना था वो पूरी नहीं ह उपाई तो इस वजह से कहीं एंकलेव ऐसे थे छुट छुट एरियास ऐसे थे कि ऑफीशली था कि वह इस्टन पाकिस्तान के थे बाद में बंगलदेश के माने जाएं लेकिन उस पर जो एड्मिस्टेशन कंट्रूल कर रहा था वो इंडिया का कर रहा था ऐसे ही बंगलद सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब इसमें एक और बहुत ही अच्छा सा मुद्धा है तीन-बीगा करिडोर ज़इल है किसे हमारा बंगल्यदेश यह अमारा इंडिया आपको दिखरा आउन्धूर इस एरिया अभिस एरिया को यह ने थोड़ा बड़ा कर दिया है अब जारदर देखिये ये एरिया है बांग्लदेश का, ठीक है? जो आपको दिख रहा है ग्रीन पार्ट में, ये है तीस्टा रिवर, और ये है पुरा इंडिया का एरिया, ठीक है? अब देखिये, यहाँ पर, जो आपको दिख रहा है, अंगरपोटा एंड़ागरम यह जो एरिया है यह बांगलदेश के एरिया है means this is बांगलदेशी territory but it is surrounded by इंडिया यह छोटा से एरिया अलग आ गया है ऐसा डिविजन हुआ तो अब मुझे बताईए कि अगर यहां पर जो 51,000 की जनसंख्या रह रही थी उसको अगर यहां पर जाना है बांगलदेश वाले एरिया में तो कैसे जाएगा क्या हर बार उनको इस territory से गुजरना है तो हर बार वीजा पूरी formalities करनी पड़ी अगर ऐसा करेंगे तो यह तो इनके लिए बड़ी दिक्कत हो जाएगी तो finally यह हुआ कि चलिए इस एरिया में आप तीन बिगा इनको भारत सरकार तीन बिगा त्री बिगा तीन मतलब त्री बिगा means is a unit of area इसको हम जो है लीज़ पर दे देंगे जिससे कि यह जो एक corridor बनाएंगे means एक road बनाएंगे अपनी territory से और उसमें allow कर देंगी कि आपको जाना इधर जाईए आना आईए लेकिन यह जो अलाव होगा आना जाना यह बारा घंटे के लिए होगा 12 hours daytime हाला कि बंग्रदेश ने का यह तो बड़ी दिक्कत वाली बात हो जाएगी इनके लिए हम चाहते हैं free exchange हो आसानी से किसी भी टाइम आजा सके इनके लिए ज़रूरी है तो finally इंडिया ने का कि ठीक है चलिए ऐसा भी कर देते हैं हम आपको लीज पर देते हैं यह एरिया कि अभी तक आपके दिमाग में किवल वेस्ट बंगॉल आ रहा है कि अच्छा वेस्ट बंगॉल में कुछ एंक्लेव थे उदर बंग्लदेश में कुछ एंकलेव थे ऐसा नहीं है वेस्ट बंगॉल में थे देखिए जो रेड हैं वो एरियास हैं going to बंग्लदेश यानिके एंडिया कंट्रोल कर रहा था बंग्लदेश को गया है more coming to India यहनिके की तरफ देखिए में भी है तो यहनिके आसाम में खैरा में भी एंख्चेंज किया गया अब ऐसे रहेंवे बंगलदेश में फिटन चीफूंब acre of land or population 37,000 something so this much land was belonging to Bangladesh was but was in control of India yeh dekhye 7,110 acre so this land belong to India but it was controlled by Bangladesh now you will say sir why don't you do this so you don't do this and you don't do this past past land to exchange why did we do this so we have to go to the house see this is how you understand internationally when it was carved out and internationally recognized that this will be the boundary between India and Pakistan so this will be the boundary between India and Pakistan so this will be the boundary between India and Pakistan and if we don't believe this then this is a long term dispute in India-Bangadish relations number one second international level our standing has to compromise on the island to this wall right so this is why it is a facility no longer does it not a smooth one I will be aware of the support of the country how hard is this we have to show the option here with this exchange is because 50 from 60,000 people from India in Andia in West Bengal it will work for the the end of the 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 कैसे होगा यानिके तो एडिशनल बर्डन हो जाएगा वेस्ट बंगॉल गॉर्ण्मेंट पे इनका यह कहना है दूसरा फिर गॉर्ण्मेंट निसका क्या का गॉर्ण्मेंट ने का हम आपको तीन हजार करोड का स्पेशल रियाबिलिटेशन पैकेज देंगे स्टेट्स को जिससे कि वो फूड शेल्टर और इनका इंतजाम कर सके हाला कि मैं आपको यह भी बता दू कि इन लोगों को चोईस दी गए कि आप जिस एरिया में है उस एरिया में जैसे अभी बांग्विदे हो जाएगी तो you can read it no worries कोई डाउट होगा तो शेशांग डॉट पावर बींग इंस्टाग्रम हैंडल है आप कोई भी मैसेज करेंगे तो इट रिप्लाइड तो अब यह पूरा इश्यू है 2015 में सैटल हो गया हंडर्ट कॉंस्टिशन अमेंडमेंट लाया गया इसको ठीक है अब ऐसा डिस्प्यूट हुआ क्यों यह इतना ज़्यूजन हुआ क्यों इंकलेव को लेकर उसका एक रीजन है क्योंकि जो रीवर है वो अपना फ्लो चेंज करती है राइट विट ताइम वाटर और अलसो डिद्यूजिस इन रीवर बेसें जैसा हमने देखा है तो ऑब्जविं इन केस ऑफ काला पानी इशू विडियो में इसकी बात करेंगे अब देखिए आकड़ा देखिए दो से चैंक करोड का जाता है इलीगल इमिगरेंट बंगलदेश वाले एडिया से इंडिया में अब वहिएशन देखिए दो से चैंकरोड मतलब चार करोड को क क्योंकि एक्जेक्ट पता लगा पाना बहुत मुश्किल है राइट इसे जो आपके नौर्थीस्टन वाले एडिया जब वहाँ पर इलीगल माइगरेंट आ गए डेमोग्रेफी चेंज हुई उन्हें कहीं सारे जो गौवर्न्मेंट लेंड थे उसको किपाई किया शेल्ट चिंडने वाली बात है तो अगर आप इंडि़ल इमिगरेंट काने दे रहे हैं तो यससे तो भारत के खुद के लोगों के अधिगरों को चीन वाली बात हो गई तो इस पर एक मेजर activity साईन हूआ ता सान इकॉट में आगए 34ीशाजैसिकार कि बात जितने भी लोग आ एक तो है आपका push factor, एक है pull factor, push factor का मतलब है कि वहाँ पर कुछ परेशानी है, जैसे poverty है, unemployment है, civil war जैसी conditions थी, तो उस वज़े से push, यानि कि उनको धक्के की तरह लगा कि कहा जाएं, तो चलिए India side चले जाते हैं, pull factors, यानि कि attract हो रहे हैं, attract क्यों हो रहे हैं, better employment opportunities, better services, तो इस व B.S.F. महाँ पर लगी हुई है, कई बार देखा जाता है कि human trafficking, drug trafficking, तो इन issues को control करने के लिए, हमारी forces जब attack करती है, फिर उसका international issue बन जाता है, यानि कि excessive use of force happens sometimes, और ये भी India-Bangलदेश relations में एक chalk point है, अब यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा, वीना सीक्री, जो की 1970 batch की Indian Foreign Service Officer ह और बांगलदेश में इंडिया की High Commissioner भी रही है, तो इन्होंने यहाँ पर तीन points आपको दिये है, यह point जब भी कोई question आए, इंडिया-Bangलदेश relation के issues related, वहाँ पर आप आसानी से use कर सकते हैं, बहुत ही आसान सी बाद है, इन्होंने का कि मुद्दा ये नहीं होना चे कि चल भी रखते थे border, border के उस पार, और ऐसे में वहाँ पर व्यापार भी करते थे, तो वो facility हमेशा से होती थी, यह जो boundary का concept है, specific line कीचेंगे और यहाँ पर wire आ जाएंगे, यह concept जो है, वेस्ट का concept है, और इस वज़े से यह जो frontier areas की जो communities हैं, इनको बड़ी problem होती है, तो ऐसे मे better solution यह है, कि आप regulate कर दीजे, अगर वो इधर आएं तो valid एक work visa उनके पास हो, जिससे हम उनकी identification कर सकें, कि अच्छा आप वहाँ से work visa पर आए, तो इतने time के लिए कर सकते हैं, वापस आपको जाना पड़ेगा, दूसरे इनने का कि climate change दे एक बड़ा issue है, जैसे और जादे इंडिया की तरफ आएंगे, तो अगर immigrant issue को solve करना है, तो इसको थोड़ा comprehensively सोचिए, कि इवल दिवार बनाने से solve नहीं होगा, जिन जिन समस्याओ की वेसे उत्पन होता है, from which actually causes this, हमें cause पे काम करना होगा, तो climate change is also one cause, और जो push and pull factors हैं, इन पर भी काम करना होग This is her view, अब military issue क्या है, 1975 में बोथ Awami League and BNP, they actually favored good relations with China, बोथ favored good relations with China, और मैंने बताया है, Awami League और BNP में से Awami League favors good relations with India, लेकिन जो BNP है, वो इंडिया के साथ अच्छे relation का उतना inclination नहीं रखती, 2002 में बांगरदेश ने चाइना के साथ defense cooperation agreement sign किया, जिसके तहत, now their forces are cooperating in terms of logistics, in terms of technology sharing, शी जिन पिंग ने विजिट करी और कहा कि बांगरदेश हमारा strategic partner है, strategic partner, अब ये क्यों है strategic partner, क्योंकि चाइना को पता है, कि इंडिया के साथ relations अच्छे नहीं है, तो ऐसे में बांगरद में इंवेस्टमेंट करेंगे, पोर्ट में इंवेस्ट करेंगे, उसके बाद फिर अगर पैसे वापस नहीं दे पाए, तो sovereignty compromise करा लेंगे, उसके बाद अपने basis बना देंगे, उसके बाद अपने basis बना कर, आपको लगता है जो chicken corridor है, इस पर strategically China strong position में आ जाएगा, इंडिया की security के लिए खत्रा है, तो इस point पर हमें इसको देखना हुगा, साथ में China क्या कर रहा है, China to 24 billion dollar का LOC, means land of credit, कि आपको हम infrastructure के लोन देंगी, यह उन्होंने promise किया है, China supply to Ming class submarines also to Bangladesh, water dispute पर बात करें, तो ऐसे में ममतब energy का यह कहना है, कि देखिए, जब अभी जो last visit थी इनकी बा हम भी निकालना चाहते हैं, बस यह चाहते हैं कि जो भी solution हो, उसमें मुझे भी confidence में रखा जाए, यहाँ पर मैंने इसकी past की trajectory बताई है, जैसे मनमोहन सिंग जी गए थे बागनादेश, यह expect किया जा रहा था कि ममतब energy भी जाएंगी, ममतब energy UPA की coalition की member थी, यानि कि गड़ के favor में हूँ, लेकिन हमें एक बीच का रास्ता निकालना होगा, मुझे conference में रखा जाए, तो हमें पता लगा कि India constructed फरका बराच यह एक water issue था, गंगा water agreement यह भी एक issue था, मतलब ममतब energy के लिए issue था, हम तो कहा रहे हैं कि एक major achievement है, बराक river पर यहाँ पर जो dam का project है, वो भी इंडिया जो है, अब जड़ा trade देखिएगा, 9 billion dollar के trade में 0.8 billion dollar import होता है, मीज इंडिया इंपोर्ट करता है, जबकि 8.2 billion हम export करते हैं, तो यह हमारे favor में हुआ कि नहीं हुआ, कि हम जादा बेच पा रहे हैं, उतना खरीद खरीद नहीं रहे हैं, लेकिन यह नुकसान दाय क किसके लिए है, बंग्रदेश के लिए, तो बंग्रदेश कहता, आपको कुछ करना पड़ेगा, तो इंडिया ने कहा, देखो हम इतने 46, 47 प्रोड़क्स तो हम ऐसे हैं, जिस पर हम tariff ही नहीं लगा रहे हैं, हम आप पर कोई import duty नहीं लगा रहे हैं, बेची हमें, साथ में ह हम कहा रहे हैं कि देखे, कुछ negative list थी, जिस पे तो हम कोई compromise करते ही नहीं थे, वो भी आपको allow कर रहे हैं, कि इन products में भी आप deal कर सकते हैं, specifically textile वाले products में हमने उनको छोड़ दिये, क्यों दिये हैं, मैंने आपको बताए, इस से better होते हैं relation, non tariff barrier, non tariff barrier, यानि tariff का मतलब होत एक एक हफ़ता निकल जाता है, तो मुझे बताईए, ट्रक अगर सामान लेकर खड़ा है, तो वो सामान जब इंडिया की तरफ आएगा तो महंगा हो जाएगा, क्यों ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गई, अगर महंगा हो गया, तो क्या वो उतना जादा बेच पड़े, उस एक्सपोर्टर को कम देने पड़े, कम देने पड़े तो अब उसका जो कॉस्ट है, वो कम हुआ, कॉस्ट कम हुआ तो इंडिया में जब प्रड़क्ट आया, तो वो जादा बेच पाएंगे, उनको बैटर होगा, मतब इंडिया उनके लिए फेवरेबल होगा फेवरेबल मारकेट होगी, राइट, इलेक्रिसिटी की बात करें, 600 मेगवाट हम दे रहे हैं, बेंगॉल साइट से, प्लस अभी त्रिपुरा से भी 600 मेवाट हम देना चाह रहे हैं, अब रिसेंट डॉलक्मेंट्स की बात करें, तो देखिए, किसी भी छेतर के फ्यूचर को बदलना है, रूट्स मैटर, ये बात तो आप मानते होंगे, रूट्स मैटर, क्योंकि रूट्स से होता है, ट्रेड, ट्रेड साथी, प्रोस्पारिटी, प्रोस्पारिटी कनवर्ट होती है, फिर आपकी अधर्स, तो ऐसे में, अकौरा से अगरतला, 2018 में रेलवे लिंक अखौरा ही यहां पर है अगरतला इंसे पुरा इससे अगर यहां पर बन रहा है तो उसके बाद हम इसको रोड के थू लिंक करना चाहरे है अपने वेस्ट बेंगल वाले एरिया से वेस्ट बेंगल वाले एरिया में जाकर कोलकता से अगरतला का जो रास्ता है वो एक हजार कि जाएगा, तो time बचेगा, fuel बचेगा, cost बचेगी, तो यानि कि आसान शर्तों पर, or you can say, on better prices, these products will be able to reach in our Northeast. Road and highway links पर हम काम कर रहे हैं, you can see this road and highway links, purpose क्या है, same purpose है, कि हमें Bangladesh की जो location है, इसका जो land है, उसको use करना है for the prosperity of Northeast. BBIN, Bangladesh, Bhutan, India, Nepal, Motor Vehicle Agreement, important है, कारण, ये एक तरीके से EU के driving model पर है, जैसे European Union में, आपको एक दूसरे से देश से दूसरे देश में जाना है, और आप वहीं के नागरिक हैं, तो आपके लिए जाना बहुत आसान होगा, not much formalities would be required, तो ऐसे में integration, better trade होगा की नहीं होगा, better trade होगा, prosperity आएगी, तो ऐसे में, लेकिन मामला कहां stuck हुआ, Bangladesh agreed, India agreed, Nepal agreed, Bhutan में, जो lower house है that agreed, बट जो upper house है Bhutan का, वहां से उनने clear नहीं करा, क्योंकि जो ruling party थी, उनकी majority नहीं थी upper house में, अब क्यों नहीं करा, दो reasons उनने दिये Bhutan में, number one, उनने का, कि अगर Bangladesh, इंडिया, नेपाल से ट्रक्स भोटान में आने लगे, trade के लिए, तो जो हमारे truckers हैं, उनके लिए नुक्सान दायक होगा, जो हमारी truck industry है, दूसरे ननने का, environmental concern, तो इनका कहना था कि limit होनी चाहिए, कि कितने ट्रक भोटान में आ सकते हैं, को continue करें, वो आपस में engage करें, future में जब चुनाव होंगे, तो उसके बाद देखा जाएगा कि हम कैसे भुटान भी इससे integrate हो सकता है, clear है बात, तो this is the route of BBIN, और ये इस area की future को change कर सकता है, साथ में देखे, ये हमारे routes हैं, जिस पर हम link करना चाहा रहे हैं, कॉलकाता, बेनापोल, सब्रूम, चितागॉंग, शिलॉंग, अब मुझे बताइए, अगर ये connectivity ना हो, तो क्या, यहां से यहां पर connect रने मापको लगा, charges बहुत जादा लगेंगे, right, so that is why infrastructure actually is a road to prosperity, and infrastructure is a way to change the geopolitics of an area, अब benefits क्या क्या है, सबसे पहले तो dependency रिडियूज हो जाएगी, किस पर से लिगुडी कोरिडोर पर, point number one, याद रखिएगा, दूसरा interdependence बढ़ेगी, इंटर डिपेंडेंस बढ़ेगी बंग्रदेश से, तो ऐसे में शान्ती आएगी, क्योंकि जब दूसरा आप पर निर्बर होता है, आप दूसरे पर निर्बर होता है, छोटे मुटे मुद्धे, आप ऐसी सुल्धा लेते हैं, इस distance जो है कम हो जाएगा, बताया आपको अभी अभी, साथ में, the agreement has been passed by Nepal, मैंने बताया आपको बंग्रदेश, इन्होंने पास कर दिया, भुटान ने अटका रखा है, भुटान ने लेकिन काया कि आप continue करिए, हम भी future में इसको देखते हैं, कैसे और continue कर सकते हैं, इंडिय भुटान है, वो अलड़ी having such agreement, यानि कि इंडिया भुटान के पास है, बंग्रदेश और नेपाल को साथ मिलकर जो integrate करना है, वो हमें BBIN में करना है, तो इंडिया की जो strategic relation है, आप कहां पर stand कर रहे हैं, हमने 5 billion dollar का line of credit promise किया है, बंग्रदेश को, defense sector के लिए, हतियार खरी द हो, corporate यानि के patrolling activities in this bay of Bengal region उसमें भी हमारी और बंग्रदेश की निवी साथ काम कर रही है, अब reason क्या है, बंग्रदेश की fast growth के पीछे, number one, एक तो पीछा चुटा पाकिस्तान से, नहीं तो वही instability रहती, और prosperity ना हो पाती, दूसरा labor laws जो हैं, वो इतने strong नहीं है, labor laws strong नहीं ह कि अच्छा labor laws week हैं, तो चलो हम यहाँ पर investment कर जाते हैं, profit हम maximize कर लेंगे, तीसरा garment industry, garment industry labor intensive industry है, यानि कि जिसमें investment कम है in comparison to big industries, लेकिन नोकरियां जादा लोगों को मिल जाती है, तो बंग्रदेश के model के लिए तो बिलकुर सठीक था, इसमें एक और region है कि बंग्रदेश ने जो female participation labor force है, उसको improve करा, जो पाकिस्तान में नहीं था, और मैं आपको बता दू, ये केवल समाजिक मुद्दा नहीं है, इसका सीधा सीधा relation economics है, अगर हमारे समाज का जो other half है, women है, उनको आप unburden करेंगे, उनका participation better होगा, harmony होगी, तो उससे prosperity भी आती है, ठीक है, industry और service sector प ही हो रहा था, इंडिया की हम बात करें, तो इंडिया struggle कर रहा है, means agriculture sector में अभी भी बहुत ज़्यादा dependence है, हमने देखा कि बांग्रदेश ने social और political factors पे काफी improve करा, जैसे कि दो reasons मैंने आपको starting में बताये थे, बांग्रदेश ने in terms of hunger, in terms of gender parity, इंडिया से भी better result दिखाया है, तो यानि कि हम कह सकते हैं कि जो डाइवोर्स हुआ, बांग्रदेश का पाकिस्तान से, वो डाइवोर्स एक्चली बांग्रदेश को economically and you can say other factors पे मजबूत कर पाया, अब यहां पर एक realist perspective से हम इस video को end करेंगे, realist perspective सीधी सी बात, मतलब इंडरा गांधी जी, जिनकी political will थी कि बांग्रदेश create हो पाया, उनका क्या मानना था, she was not doing from idealist perspective, अच्छा ऐसा होना चाहिए, वो long term India के interest को भी देख रही थी, उनका कहना था कि बांग्रदेश के साथ हमारे relation अच्छे रहेंगे, वो इस वह से अच्छे रहेंगे, क्योंकि हमारे लिए भी फायदा है और उसमें भी एक transformation लाया, from idealist to realist, right, तो चलें यसी के साथ इस वीडियो को करते हैं, end, फिर मिलेंगे next topic के साथ, उमीद करता हूँ, कि यह topic पर, इसकी layers पर आपको clarity मिली होगी, यह shashank.powerbeing insta handle है, वहाँ पर कोई doubt आपको पूछना आप पूछ सकते हैं, यह pdf available हो जाएगी, sh keep learning, keep growing.